चाइना से हमें डरने की कोई जरूरत नहीं है, वो जमाना चला गया। हमारे जो फौजी हैं बहुत सक्षम हैं और हिंदुस्तानी फौज जो है हाई एल्टीट्यूड वॉरफेयर में, माउंटेन वॉरफेयर में पूरी वर्ल्ड में सबसे मानी हुई इस वक्त उच्च दर्जे की फौज है। चाइना के लोग, चाइना की जो फोर्सेस हैं वो इतने इसमें काबिल नहीं है। आपने देख लिया जब ये इंसिडेंट वगैरह हुए थे, जो छिपे हुए हैं उन सभी को ढूंढ लिया जाएगा और बाकियों को काउंटर जो करने के लिए ये छह से आठ महीने के बीच में हमें पूरी सफलता मिलने का अंदेशा है कि यहां पर प्रेशर बढ़ाओ और ताकि और यहां वहां पर प्रेशर बढ़ाओ तो यहां से फोर्सेस वहां चली जाएंगी, यहां वाइड हो गया तो Pakistan इसको देखता है एक अपॉर्चुनिटी आ गई है और उसको करके जो वीडीसीज है वो उनमें एक्स सर्विसमैन होने चाहिए। <clears throat> हथियार हमारे जो एक्स सर्विसमैन फौजी हैं उनके हथियार जो अभी रिन्यू नहीं हो रहे हैं उनको रिन्यू करने के लिए गवर्नमेंट ने ऑर्डर देना चाहिए।
हमारे साथ इस समय बातचीत करने के लिए जुड़ चुके हैं lieutenant general retired Rakesh Sharma, जो कि भारतीय सेना में ऑपरेशंस और लॉजिस्टिक्स विभाग के महानिदेशक रह चुके हैं। ये एक रक्षा विशेषज्ञ हैं। हम इनसे बातचीत करते हैं। जनरल शर्मा, सबसे पहले आज तक से बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जनरल शर्मा, आपको पता होगा कि किस प्रकार से ये जो Pir Panjal के दक्षिण का क्षेत्र है, Rajouri और Poonch जिले, ये दोनों जिले जो हैं, यहाँ पर पिछले अगर हम दो साल का ट्रेंड देखें तो आतंकवाद जो है अपना सिर एक बार फिर से उठा रहा है। कई आतंकवाद विरोधक अभियान भी चले हैं। दुर्भाग्य से भारतीय सेना पर कई बार हमले भी हुए हैं और उन हमलों में हमने अपने शूरवीरों को भी खोया है। अभी हाल ही में दिसंबर के महीने में, दिसंबर 2023 में 21 तारीख को जो वहां पर आतंकवादियों ने भारतीय सेना के दो वाहनों पर हमला किया, उसमें भी हमने अपने चार जवान खोए। उसके बाद कई बैठकों का दौर हुआ। आपने देखा कि रक्षा मंत्री स्वयं यहाँ आए, राजनाथ सिंह जी आए, सेना प्रमुख आए जनरल मनोज पांडे। उसके बाद देश के गृह मंत्री अमित शाह ने एक उच्च स्तरीय बैठक की अध्यक्षता की दिल्ली में और एक नई रणनीति बनाने पर विचार विमर्श किया गया। और अब जो जानकारी सामने आई है कि जो भारतीय सेना है वो अब एक ऑपरेशन उन्होंने लॉन्च किया है और Operation Sarvashakti, और इस ऑपरेशन का यही उद्देश्य है कि इन इलाकों से आतंकवादियों का सफाया करना। इसी प्रकार का ऑपरेशन 2003 में भी हुआ था, ऑपरेशन सर्प विनाश। तो क्या समझते हैं आप, ये जो नई रणनीति बनाई जा रही है कितनी महत्वपूर्ण है और क्या हम समझे कि कब तक आतंकियों का सफाया हो सकता है इस पूरे क्षेत्र में है? आप अपने अनुभव से हमें बताइए।
देखिए, सबसे पहले तो मुझे बहुत खुशी है कि जो ये Operation Sarvashakti है, सिक्योरिटी फोर्सेस का जॉइंट ऑपरेशन, ये अभी दो दिन पहले ही लॉन्च हुआ है।
ये ऑपरेशन मैं ये कहूंगा इसकी बहुत जरूरत थी। ये जॉइंट ऑपरेशन है और शायद ये पहला ऑपरेशन है जो कि कश्मीर और जम्मू डिवीजन दोनों को इकट्ठा लॉन्च करने में ये सक्षम होगा और जिसको कि हम ट्रांस Pir Panjal ऑपरेशंस कहते हैं, वो चीज लॉन्च होगी।
और बात सामने आई है कि ये जो ऑपरेशन अब शुरू हो चुका है ये Pir Panjal के दोनों क्षेत्रों में चलेगा, दक्षिण के क्षेत्र में भी और उत्तर के क्षेत्र में भी, यानी कि कश्मीर का जो हिस्सा है वहां पर भी और जो जम्मू संभाग के दो जिले हैं Rajouri और Poonch जिले, इन दोनों जिलों में भी ये ऑपरेशन चलेगा। तो एक कोऑर्डिनेटेड रहेगा, Jammu Kashmir पुलिस भी होगी, CRPF भी होगी, खुफिया एजेंसियों के लोग भी होंगे। क्या लगता है आपको कि ये जो नई रणनीति बनी है आ, कितनी कारगर ये साबित हो सकती है?
बिल्कुल ठीक कहा आपने, ये एक सिक्योरिटी फोर्सेस का जॉइंट ऑपरेशन है जिसमें army, paramilitary forces, police, intelligence agency, civil administration सब शामिल होंगे। और जब मैंने कहा कि कश्मीर डिवीजन और जम्मू डिवीजन, ये दोनों, क्या होता था पहले कि जब कश्मीर डिवीजन के बीच में एक अलग कोर है, जब वहां पर हमने ऑपरेशन All Out लॉन्च किए थे तो वहां पर सारे मिलिटेंट्स का ज्यादातर सफाया हो गया था, किसी एक डिस्ट्रिक्ट में उनको दबा दिया गया था। जब वहां प्रेशर हुआ, जब वहां पर इतना सफाया हुआ, तो उस प्रेशर को जो बोलते हैं ना लिड खुलता है, तो वो, वो वहां से south of Pir Panjal Jammu region के बीच में ओवरफ्लो, यानी कि आर्क ऑफ मिलिटेंसी पिछले एक सवा सवा साल से यहां पर आना शुरू हो गया। वो जो मिलिटेंट्स हैं, जब वहां प्रेशर बढ़ता था तो वो जम्मू के इलाके में Pir Panjal पार कर, पार करके जम्मू के रीजन में आ जाते थे, डोडा किश्तवाड़ Poonch Rajouri में आ जाते थे। और जब यहां पर प्रेशर बढ़ता था तो वो सेफ हेवन में पार करके कश्मीर वाली साइड में चले जाते थे। तो Pir Panjal एक ऐसी जगह थी जिसके मैं ये कहूंगा जिसमें मॉनिटरिंग हमारी इफेक्टिव नहीं थी। वो वहां पर ऑपरेशन चलते थे, कश्मीर डिवीजन में चलते थे और यहां पर भी जम्मू डिवीजन में अलग चलते थे। तो मुझे बड़ी खुशी की बात है कि ये पहला जॉइंट ऑपरेशन होगा दोनों साइड से Pir Panjal के, जिसमें कि बचने का मिलिटेंट्स का शायद कोई मौका नहीं होगा। और दूसरी बड़ी खुशी की बात यह है, मैंने आप ही के चैनल में एक महीना पहले यह सुझाव दिया था कि हमें ट्रांस Pir Panjal ऑपरेशंस लॉन्च करने पड़ेंगे, वहां पर हमें कुछ ऐसी पिकेट्स बनानी पड़ेंगी, वहां पर लोगों को पोजीशन करना पड़ेगा, ताकि ये जो मनमर्जी से मिलिटेंट्स उधर से इधर आते हैं, इधर से उधर सेफ हेवन में चले जाते हैं, वो चीज ना हो। तो ये जो, जो सर्वशक्ति ऑपरेशन है, जॉइंट ऑपरेशन है, ये बहुत ही स्टेप राइट डायरेक्शन में है और मुझे बड़ी खुशी है कि ये है। और मैं ये कहूंगा कि इससे हमें पक्का सफलता जरूर मिलेगी, जो कि जहां छुपते फिरते थे वो अभी काम नहीं होगा।
जैसे आपने कहा कि सर्प विनाश 2003 में हुआ था, वो लोग कहते हैं कि ये जॉइंट ऑपरेशन था। नहीं, वो जॉइंट ऑपरेशन नहीं था। शायद मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग में ये पहला ऐसा ऑपरेशन है जो कि दोनों साइड से, यानी कि Chinar Corps और यहां से हमारी व्हाइट नाइट कोर प्लस बाकी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ में दोनों तरफ से चल रहा है। वो तो सिर्फ आ, मैं मैं कहूंगा कि Rajouri के इलाके में, हिल काका इलाका के बीच में चला था। तो ये एक step in the right direction है। और
तो आप, आप कह रहे हैं कि ये उससे बड़े लेवल का ऑपरेशन होने जा रहा है और इसके परिणाम भी अच्छे मिलेंगे।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। इसके परिणाम वो वहां क्या था कि वहां पर आ, असल में मिलिटेंट्स ने गढ़ बना लिया था हिल काका के इलाके के बीच में, और वो पार जो कश्मीर वाला वो अलग था। ये लोगों ने वहां पर अपनी एक नगरी सी बना ली थी, सेफ हेवन बना लिया था। तो वो ऑपरेशन जो लॉन्च किया गया था उनको ही खत्म करने के लिए, तो वो सफल था। लेकिन जो इसकी जो डायमेंशंस है वो अलग तरीके की हैं, आर पार वाले।
मतलब ये समझ रहे हैं कि अभी जो चुनौती है ये काफी ज्यादा गंभीर है और काफी ज्यादा मुश्किल है।
बिल्कुल ठीक कहा। ये वाली जो है इसमें ऑपरेशन एक उससे भी बड़ा ऑपरेशन है, क्योंकि दो कोर कंबाइंड काम कर रही हैं, उससे चुनौती भी ज्यादा बड़ी है, क्योंकि दुर्गम इलाकों के बीच में जाया जाएगा, Pir Panjal की स्पाइन के साथ में दोनों तरफ से आया जाएगा और इनको बचने का मौका नहीं दिया जाएगा। तो पहला तो ये चीज है। दूसरा मैं ये कहना चाहूंगा कि ये ऑपरेशन तो हम लॉन्च करेंगे करेंगे, क्योंकि जो हमारा ये Pakistan और आईएसआई है वो अपनी स्ट्रेटेजी को, वो एक ऐसी डायनेमिक स्ट्रेटेजी है, जैसा देखते हैं वैसा बेस कर लेते हैं। तो हमको भी अपनी एक स्ट्रेटेजी को इसी प्रकार से बदली करते रहना पड़ेगा और ये पहला कदम है उसी स्ट्रेटेजी का। दूसरा उसके साथ में है कि हमारी जो इंटेलिजेंस है वो मैं ये कहूंगा पिछले कुछ सालों में हमारे जम्मू रीजन के बीच में इंटेलिजेंस बहुत ही कमजोर हो गई है। पहला उसका इश्यू होता है hearts and minds of the people. तो हमें जो है और जोर से अपने इनिशिएटिव्स लॉन्च करने के, ताकि जो जनरल पब्लिक है वो हमें कॉपरेट करे। पहले हमें खबर मिल जाती थी कि यहां पर ये कुछ होने वाला है, मेरे हमारे तो फौजी दे देते थे, दूसरे सिविलियन दे देते थे, वो आजकल नहीं हो रही है। तो पहला
मतलब आप समझते हैं कि ह्यूमन इंटेलिजेंस जो है उस पर दोबारा से बल देना होगा। टेक्नोलॉजी का प्रयोग तो करना ही होगा, लेकिन ह्यूमन इंटेलिजेंस का भी अपना एक बहुत बड़ा महत्व रहता है। और जो भी बात सामने आई है कि सेना जो है और जो बाकी सुरक्षा बल है वो भी इस पर जो है कहीं ना कहीं उनकी भी राय यही बन रही है कि ह्यूमन इंटेलिजेंस को अब बढ़ावा देना है और उसको और मजबूत करने की आवश्यकता है।
बिल्कुल ठीक कहा।
क्योंकि जो टेक्नोलॉजी होती है, टेक्नोलॉजी एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम होता है, वो देख सकता है, लेकिन जब इतने भीषण जंगल हैं, केव्स हैं, दूसरे में हर जगह में ऊपर से सर्वेलेंस नहीं हो सकता। उसके लिए जो वहां के, मैं तो ये कहूंगा कि उसमें जो गुजर बकरवाल हैं, हमारे एक्स सर्विसमैन हैं, जो फॉरेस्ट के गार्ड हैं, ये आईज एंड ईयर्स हैं, इन लोगों को इंटीग्रेट करके उनसे जो ह्यूमन इंटेलिजेंस आनी है, पहले तो वो वाला उनको इंटीग्रेट किया जाए। दूसरा, जो जो सिविलियन लोग हैं दूर दराज के इलाकों के बीच में, वो लोग खबर हमें देना चाहिए कि वहां कोई सस्पिशियस हरकत देखी है, कोई ऐसे लोग आए थे वहां से होके चले गए, ताकि हमें कुछ खबर मिले। तो पहला हमारा मुद्दा होना चाहिए एक दोबारा से concerted drive, winning hearts and minds of the people. दूसरा, इंटेलिजेंस हमें जो है खरीदनी पड़ेगी। हम इतने करोड़ों रुपए खर्च कर देते हैं, जब एक्शन हो जाती है, इतने शहीद हो जाते हैं उनकी जिसकी कोई कीमत नहीं। तो मैं ये कहूंगा कि हमें इनाम बढ़ाने पड़ेंगे। कोई जो खबर दे दस हजार, बीस हजार, तीस हजार, पचास हजार रुपए देने पड़े, हमको वो चीज करनी पड़ेगी, तब जाके ये जो Poonch, Rajouri, रियासी इस इलाके के बीच में जो है वो हमारा जो हम चाहते हैं वो होगा। दूसरा साथ में कि जैसे यूनिफॉर्म फोर्स रियासी के इलाके में गया था, वहां पर ये ब्रिगेड से भी ज्यादा पांच हजार से ज्यादा लोग थे, वो ट्रेंड थे, दस बीस साल से वहां पर बैठे हुए थे। तो वहां पर हम लोगों ने जम्मू के इलाके में मिलिटेंसी खत्म कर दी थी, तभी कश्मीर में बढ़ी थी। जब से ये चले गए हुए हैं तो एक वॉइड बन गया था। तो यहां एक्स्ट्रा फोर्सेस, चाहे हमें रेगुलर ट्रुप्स लाने पड़े, क्योंकि CRPF इसके काबिल नहीं है। मैं उनके उनके ऊपर मैं कोई एस्पर्शन नहीं कर रहा हूं, लेकिन उनकी एक साइकी होती है, उनका एक जो कल्चर होता है, वो उनको बहुत टाइम लगना है अगर उन्होंने ऐसे करना है। तो जो हमारे आर्मी वाला, उनका तो ट्रेनिंग वगैरह इसी प्रकार से है, तो हमें एक्स्ट्रा फोर्सेस यहां पर लानी है। जो मुझे खुशी है कि शायद इस सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस के बीच में डिसीजन लिया गया है कि हम एक्स्ट्रा आर्मी ट्रूप्स इस इलाके के बीच में ला रहे हैं।
इसी से जुड़ा हुआ एक प्रश्न है। अभी हाल ही में खुफिया एजेंसियों की तरफ से कुछ बात सामने आई थी कि कहीं ना कहीं चीन और Pakistan जो है सांठगांठ कर रहे हैं और चीन जो है Pakistan की मदद कर रहा है और चीन जो है यही चाहता है कि जो भारतीय सेना के जवान लद्दाख क्षेत्र में तैनात है वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास, वो वापस आ जाएं इस क्षेत्र में ताकि वहां पर उन पर प्रेशर कम पड़े और कहीं ना कहीं चीन और Pakistan तालमेल के साथ इसमें काम कर रहे हैं। आप कह रहे हैं कि हमें भारतीय सेना की और टीम्स को तैनात करने की आवश्यकता है, लेकिन ये भी तो बात है जनरल साहब कि हम अपनी जो वास्तविक नियंत्रण रेखा है वहां पर भी जो सुरक्षा है उसको कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते हैं, तो इसमें एक बैलेंस कैसे बनाया जाए?
बिल्कुल ठीक कहा। ये जो Pakistan और चाइना की तो मिली भगत तो सभी को पता है, और वो एक दूसरे से कोऑर्डिनेशन करते हैं। जब एक के ऊपर में प्रेशर आता, दूसरा उसके ऊपर में कैसे उसको कम कर सके। जब से गलवान हुआ है, जब से हमारा लद्दाख सेक्टर जो है एक्टिवेट हुआ है, वहां पर हमने, अ, मैं ये कहूंगा कि दो डिवीजन तक की हमने एक्स्ट्रा स्ट्रेंथ वहां पर कर दी है और चाइना घबरा गया। चाइना इतनी फोर्सेस वहां पर नहीं ला पाया है और वो जो एक्स्ट्रा फोर्सेस गई हैं वो कुछ शायद जो मैं कहूंगा अगर रियासी के इलाके में से ये जो फोर्सेस गई हैं वो उस फ्रंट में भी जाके लगी हैं। तो ये दोनों की चाल है कि यहां पर प्रेशर बढ़ाओ और ताकि और यहां वहां पर प्रेशर बढ़ाओ तो यहां से फोर्सेस वहां चली जाएंगी, यहां वाइड हो गया तो Pakistan इसको देखता है एक अपॉर्चुनिटी आ गई है और उसको करके। तो मैं ये बोलूंगा ये जो बैलेंस हमने बना के रखना है, हमें, आ, मैं ये कहूंगा कि चाइना से हमें डरने की कोई जरूरत नहीं है, वो जमाना चला गया। हमारे जो फौजी हैं बहुत सक्षम हैं और हिंदुस्तानी फौज जो है हाई एल्टीट्यूड वॉरफेयर में, माउंटेन वॉरफेयर में पूरी वर्ल्ड में सबसे मानी हुई इस वक्त उच्च दर्जे की फौज है। चाइना के लोग, चाइना की जो फोर्सेस हैं वो इतने इसमें काबिल नहीं है। आपने देख लिया जब ये इंसिडेंट वगैरह हुए थे। तो मेरे कहने का मतलब है कि हमें जरूरी नहीं है कि वहां से थिन आउट करना और या, या हमें Pakistan बॉर्डर से थिन आउट करना। जो हमारे मेनलैंड में फोर्सेस हैं टेम्पररली इस सिचुएशन को हमने कंट्रोल करना है। तो हमें
तो आप, आप कह रहे हैं कि जो पीस टाइम पोस्टिंग्स है जिन जवानों की, उनको अभी यहाँ पर तैनात किया जाना चाहिए।
यस, मैं कहता हूं टेम्परेरीली, क्योंकि हमको यहां पर स्थिति को कंट्रोल में लाना है, इससे कि पहले कि यहां पर वो अपनी जड़ें मजबूत कर लें, क्योंकि पिछले एक सवा साल से तो हमने देखा कि बाकी सिक्योरिटी फोर्सेस जो आई हैं एक्स्ट्रा वो कुछ नहीं कर पाई हैं। तो मैं कहूंगा कि जो कोई हमारी ऐसी कहीं, अ, है फोर्स, थोड़ी सी फोर्स जो यहां पर टेम्पररीली लाई जाए, एक डेढ़ साल के लिए लाई जाए, ताकि सिचुएशन को कंट्रोल किया जाए, उसके बाद वापस जा सकते हैं। ऐसा हुआ भी है, पहले भी हो सकता हुआ
जनरल साहब, कुछ दिन पहले मैंने यहाँ बात की थी Jammu Kashmir पुलिस के जो पूर्व महानिदेशक हैं डॉक्टर एस पी वैद, उनसे मैंने खास बातचीत की थी और उन्होंने एक बात कही थी, क्योंकि वो यहाँ के पुलिस के डीजीपी रह चुके हैं, उन्होंने कहा है कि एक और आवश्यक कदम उठाने की ज़रूरत है और वो ये है कि ये जो दोनों ज़िले हैं Rajouri और Poonch, यहाँ के जो स्थानीय युवक है इनको एज एसपीओज भर्ती करने की आवश्यकता है, क्योंकि ये इस पूरे क्षेत्र के भूगोल से अवगत हैं और इनको पता है, इनको जानकारी भी रहती है इस पूरे क्षेत्र की और हाइडआउट्स की भी इनको पहले जानकारी मिल पाएगी। तो स्थानीय युवकों को एज एसपीओज पुलिस में भर्ती करने की आवश्यकता है और वो जो ये आतंक के खिलाफ ये लड़ाई लड़ी जा रही है उसमें सफलता तभी मिल पाएगी। क्या समझते हैं आप उनका जो ये सुझाव है उसके बारे में क्या कहेंगे आप?
है। बिल्कुल ठीक बात है उनकी और मैं इससे तावुन रखता हूं, लेकिन मैं ये कहूंगा कि एक्स सर्विसमैन जो हमारे हैं वो हर गांव में, हर रिमोट, you know area के बीच में हैं।
तो हमारे एक्स सर्विसमैन को ज्यादा इन्वॉल्व किया जाए। वो ज्यादा ट्रेंड है, वो ज्यादा डिसिप्लिन है, वो ज्यादा वो, वो उस चीज में है। तो इसलिए लोकल्स को एसपीओ करना जिसकी ट्रेनिंग नहीं, एक फौजी आदमी जो रिटायर्ड फौजी है वो 35 से 40 साल में आ जाता है, लेकिन उसके पास में शक्ति पूरी होती है। वो एक जिसको कि ट्रेन करने के लिए लाखों रुपए लग गए होते हैं, वो वो मतलब उसको बंदूक भी चलाने सिखाने की जरूरत नहीं है, उसको उसको टैक्टिस सिखाने की जरूरत नहीं है। तो मैं तो ये कहूंगा कि हमारे एक्स सर्विसमैन हैं, ज्यादा से ज्यादा लोगों को हर चीज में इंटीग्रेट किया जाए। एसपीओ भी बनाने हैं तो हमारे एक्स सर्विसमैन बनाए जाएं। अगर वीडीसीज का विस्तार करना है, उनको मजबूत बनाना है, तो 50% जो जो वीडीसीज है वो उनमें एक्स सर्विसमैन होने चाहिए। <clears throat> हथियार हमारे जो एक्स सर्विसमैन फौजी हैं उनके हथियार जो अभी रिन्यू नहीं हो रहे हैं उनको रिन्यू करने के लिए गवर्नमेंट ने ऑर्डर देना चाहिए। और मैं ये कहूंगा कि एक्स सर्विसमैन बैकबोन बनने चाहिए। ये मैंने सुझाव अभी मैं कल हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से मिला भी था Jammu Kashmir के, और उनको मैंने सिक्योरिटी स्ट्रेटेजी के ऊपर में बहुत सी ऐसी सजेशंस दी हैं एक्स सर्विसमैन की, उनकी इंटेलिजेंस की, उनकी जोरावर फोर्स की, उनका बहुत कुछ और मैंने इस चीज के में सुझाव दिया है। वो चीजें मैं भी मैं कहूंगा नहीं, मैंने राइटिंग में उनको सबमिट की हुई है। मगर ये कहूंगा एक्स सर्विसमैन जो है, ये नहीं कि मैं एक्स सर्विसमैन हूं तो इसलिए कह रहा हूं, जो वो कर सकते हैं शायद ऐसे लोकल यूथ वगैरह नहीं कर सकते। उनको अगर लोकल यूथ का आप बोल रहे हो तो उनको विजिलेंटे ग्रुप्स के हिसाब से भी इस्तेमाल किया जा सकता है, एक नया एक्सपेरिमेंट भी किया जा सकता है।
तो जनरल साहब, जैसे कि आपने कहा कि ये बहुत बड़ा एक ऑपरेशन शुरू किया गया है Pir Panjal के दोनों भागों में, उत्तरी क्षेत्र में भी, दक्षिण क्षेत्र में भी, और एक कोऑर्डिनेटेड ऑपरेशन है, यानी कि जो जम्मू के नगरोटा में जो जिसका मुख्यालय है व्हाइट नाइट कोर भारतीय सेना के, और श्रीनगर में जो कश्मीर घाटी के श्रीनगर में जो Chinar Corps का जो मुख्यालय है, दोनों फॉर्मेशंस इकट्ठा काम कर रही हैं। साथ ही में जो अर्धसैनिक बल हैं, CRPF है, Jammu Kashmir पुलिस है और Jammu Kashmir पुलिस का जो विशेष दस्ता है, स्पेशल ऑपरेशंस ग्रुप और खुफिया एजेंसियां, ये साथ में तालमेल के साथ ये ऑपरेशन चला रही हैं। तो आपको क्या लगता है, जो मैंने पहले भी प्रश्न किया कि ये जो एफर्ट अब लग रहा है, ये जो प्रयास किया जा रहा है, इसके परिणाम कब तक मिल पाएंगे? क्योंकि जो रिपोर्ट सामने आ रही है उसके अनुसार अभी भी Rajouri और Poonch जिलों के पहाड़ी क्षेत्रों में 20 से 25 आतंकवादी छिपे हुए हैं और ज्यादातर ये आतंकवादी पाकिस्तानी हैं, बहुत ज्यादा प्रशिक्षित हैं, इनके पास अत्याधुनिक हथियार हैं और कई इनमें ऐसे भी हैं, आतंकवादी ऐसे भी हैं जो पाकिस्तानी सेना में कार्य कर चुके हैं। तो आपको क्या लगता है कि ये जो ऑपरेशन अभी हमारे सुरक्षा बलों ने लॉन्च किया है, इसके परिणाम कब तक आ पाएंगे और कितना सफल ये रहने वाला है?
देखिए, क्योंकि ये एक जॉइंट ऑपरेशन है, कोऑर्डिनेटेड ऑपरेशन है, बहुत बड़ा ऑपरेशन है और शायद फर्स्ट टाइम ऐसा है जहां से दोनों तरफ से हाथ जो है गले को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
मेरे ख्याल से तो जबकि एक्स्ट्रा फोर्सेस भी यहां पर इंडक्ट हो जाएंगी हमारी आर्मी की और ये कोऑर्डिनेटेड ऑपरेशन चलेगा, तो इसका असर पांच से छह महीने के बीच में जो छिपे हुए हैं उन सभी को ढूंढ लिया जाएगा और बाकियों को काउंटर जो करने के लिए ये छह से आठ महीने के बीच में हमें पूरी सफलता मिलने का अंदेशा है।
ठीक है जनरल साहब, आपने हमारे साथ बातचीत की, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया।
तो ये थे lieutenant general retired Rakesh Sharma और इन्होंने हमारे साथ खास तौर पर एक्सक्लूसिव बातचीत की है और इन्होंने बताया कि जो भारतीय सेना ने जो ये ऑपरेशन लॉन्च किया है दक्षिण Pir Panjal क्षेत्र में और उत्तरी क्षेत्र में भी, और इसका मकसद यही है कि आतंकवाद का यहाँ से सफाया किया जाए, क्योंकि Pakistan और पाकिस्तानी एजेंसियों का ये प्रयास है कि इस क्षेत्र में दोबारा से आतंकवाद को रिवाइव किया जाए। तो कुछ हद तक आतंकवादी सफल भी रहे हैं, लेकिन अब एक नई रणनीति बनाई गई है, एक ऑपरेशन लॉन्च किया गया है ताकि आतंक का जो सिर है उसको कुचला जा सके। तो इस प्रयास में सुरक्षा बल लगे हैं। बहुत बड़ा ऑपरेशन, Operation Sarvashakti यहाँ पर लॉन्च किया गया है और जनरल साहब ने बताया कि इसके परिणाम भी बहुत अच्छे मिलने वाले हैं आने वाले दिनों में, क्योंकि एक वेल कोऑर्डिनेटेड ऑपरेशन है। वीडियो जर्नलिस्ट नीरज कुमार के साथ मैं सुनील भट्ट, जम्मू।